Hello everyone, hello dear student, आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूं उत्तर प्रदेश के जीआई टैग्स के बारे में, यानी जियोग्राफिकल इंडिकेशन, जिसे भौगोलिक संकेतक कहा जाता है। बेसिकली किसी भी एक क्षेत्र से संबंधित किसी प्रोडक्ट को जीआई टैग दिया जाता है तो उसके पहचान को में वृद्धि होती है, उसके एक्सपोर्ट में इंक्रीमेंट होता है, उसकी प्रोडक्शन में उसकी डिमांड बढ़ने लगती है। इसी पॉइंट ऑफ व्यू से उस राज्य के, उस क्षेत्र के किसी भी प्रोडक्ट को जो कि यूनिक हो वहां पर, उसे जीआई टैग दिया जाता है। इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं करने वाला हूं जो एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, स्पेशली 2023 और 2024 में जिन प्रोडक्ट्स को जीआई टैग मिला है उत्तर प्रदेश राज्य में, उनकी बात करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर पहली बात यह है इंपॉर्टेंट यहाँ पर कि जो जीआई टैग दिया जाता है, किसी भी प्रोडक्ट को जो जीआई टैग मिलता है, याद रखना है भाई, वो 10 वर्षों के लिए मिलता है, उसको 10 वर्षों के बाद रिन्यू करना होता है। पहली बात याद रखें कि जीआई टैग की जो वैलिडिटी होती है वो 10 वर्षों की रहती है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह कि जब किसी भी प्रोडक्ट को जीआई टैग दिया जाता है, उसके लिए हमारे पास geographical indication of goods act लाया गया है 1999 में, 1999 में एक कानून लाया गया जियोग्राफिकल इंडिकेशन ऑफ गुड्स के नाम से, जीआई गुड्स के नाम से, और इसी के तहत जीआई टैग प्रोवाइड किया जाता है उसकी जियोग्राफिकल इंडिकेशन के आधार पर। इसको गवर्न करना, इसको डायरेक्टेड करना, इसको मैनेज करना, ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ये एक ट्रिप्स नाम की संस्था रहती है। आप जानते हो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जिसका मुख्यालय जिनेवा में है, जो 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को बनी है। इससे पहले इसको जी ए डबल टी गेट कहा जाता था। इस समय नाइजीरिया की एंगोजी ओकोन्जो आइवेला इसकी अध्यक्ष बनी हुई है। तो इसके अंदर ट्रिप्स रहता है, जिसका मतलब है trade related aspects of intellectual property rights, GI tag उसी में आता है। अगर हम बात उत्तर प्रदेश राज्य की करें तो अभी 2024 के अप्रैल तक याद रखना 75 जीआई टैग उत्तर प्रदेश में हो चुके हैं और इतने नंबर के साथ जीआई टैग में पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश आता है। तो जीआई टैग में याद रखिएगा with the highest number of GI tag जो होंगे वो उत्तर प्रदेश के अंदर होंगे, और इनमें से 58 हैंडीक्राफ्ट रिलेटेड हैं और 17 जो होंगे यहाँ पर वो एग्रीकल्चर और फूड से रिलेटेड होंगे। अगर ये क्लासिफिकेशन क्या जाए तो 75 को डिवाइड किया ना तो 58 और 17 मिलाकर बनता है 75, यानी टोटल प्रोडक्ट्स की संख्या है। इनमें से अगर मैं कुछ इंपॉर्टेंट की बात करूं, जैसे कि आप देखेंगे सर, इलाहाबाद का सुरखा गुआवा है। अभी बात चल रही है कि इलाहाबाद के ही एक मूंज क्राफ्ट जो होता है उसको जीआई टैग मिलेगा अगस्त के अंदर, हम बात कर रहे हैं जब। लखनऊ चिकन क्राफ्ट है जो, उसको जीआई टैग मिला लखनऊ का। लखनऊ में ही पड़ता मलिहाबादी दशहरी आम है जो, उसको जीआई टैग मिला। बनारस की साड़ी जो है उसको जीआई टैग मिला है।
जो भदोई का जो हैंडमेड कारपेट है उसको जीआई टैग मिला, बस याद करने की जरूरत है। आगरा की दरी को जीआई टैग मिला हुआ है, फर्रुखाबाद के प्रिंट्स को, लखनऊ की जरी दर, जरदोजी जो होती है, बनारस की साड़ी का जो लोगो उसको अलग से होता है, याद रखना, दो अलग अलग है ये। ये का, काला नमक राइस है उसको जीआई टैग मिला है। फिरोजाबाद की जो ग्लास वर्क यानी जो कांच की चूड़ियां हैं फिरोजाबाद की फेमस, उनको मिला है। कन्नौज के परफ्यूम को इत्र नगरी भी कहते हैं ना, आप जानते हो। कानपुर की सैडलरी को मिला है। मुरादाबाद के मेटल क्राफ्ट, पीतल नगरी है मुरादाबाद हमारी, वहां के मेटल क्राफ्ट को मिला है। सहारनपुर के वुड क्राफ्ट को, आप जानते हैं यहाँ पर लकड़ी का काम बहुत फेमस है। मेरठ के अंदर स्किसर्स को मिला है और खुर्जा में पॉटरी को मिला है, जो पॉटरी बनती है बेसिकली। बनारस की गुलाबी मीनाकारी जो जीआई टैग जो जी ट्वेंटी के मेंबर्स आए थे हमारे, उनको यही दिया गया था। बनारस के ही वुडन को मिला है, टॉयज को मिला है। मिर्जापुर के हैंडमेड दरी को मिला है। निजामाबाद यानी आजमगढ़ के अंदर पड़ती है ना जगह निजामाबाद, वहां की ब्लैक पॉटरी को मिला है। बनारस के ही मेटल क्राफ्ट को मिला है। वाराणसी के ग्लास बेड्स को मिला है। गाजीपुर वॉल हैंगिंग को मिला है। बनारस के ही अंदर सॉफ्ट जो स्टोन जाली वर्क है। चुनार बलुआ पत्थर मिला मिर्जापुर में, आप जानते हो चुनार नाम की जगह आती है। गोरखपुर का टेराकोटा को मिला है। कल्पी हैंडमेड पेपर को मिला है, कल्पी के। बाराबंकी के हैंडलूम प्रोडक्ट को मिला है। बागपत के होम फर्निशिंग, ये सब 2023 के हैं। यहां से अगर आप देखेंगे 28 से लेकर, तो आप देखिए बाराबंकी के हैंडमेड हैंडलूम प्रोडक्ट हो, बागपत के होम फर्निशिंग हो, संभल का हॉर्न क्राफ्ट हो, सींग से बनने वाला, मैनपुरी तरकशी हो, महोबा का गौरा पत्थर शिल्प हो, अमरोहा का ढोलक हो, ये जो मिले हैं यहां तक 2023 है। लेकिन जब इससे आगे का जिक्र करेंगे आप, यहां से काशी की यानी बनारस की तिरंगा बर्फी को मिला है, बनारस के मेटल क्राफ्ट को मिला है, कास्टिंग क्राफ्ट को, लखीमपुर खीरी की थारू एम्ब्रॉयडरी को मिला है, थारू जनजाति के द्वारा जो होती है, बरेली केन बरेली के बम्बू और क्राफ्ट को मिला है, और जरी दरजोजी को मिला है, बरेली के पिलखुआ के हैंड ब्लॉक प्रिंट टेक्सटाइल को मिला, और बुंदेलखंड के कठिया गेहूं को मिला है। ये जो मिले हैं आपके पास ये 2024 के हैं, उससे पहले 2023 के और उससे पहले बाकी सभी वर्षों में जीआई टैग मिले। यहाँ पर मैंने 41 वो इंपॉर्टेंट नाम दिखाए जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। वैसे राज्य में तो टोटल 75 हो चुके हैं। Thank you everyone, thank you so much.